Welcome to my channel Suranjeet sir live class. दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा आपको class 10 terminal exam Hindi का objective question, जो कि आपसे हूबहू इसी से पूछेगा।
ninth,
वीडियो को पूरा देखिएगा, 100% गारंटी लेते हैं आपका, ठीक। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, कहानी का प्लॉट के लेखक कौन है? तो इसका उत्तर आपको बी नंबर हो जाएगा, शिव पूजन सहाय, ठीक। दोस्तों हम आपको आंसर बताते जा रहे हैं, ठीक, और अपने दिमाग में भी पहले आंसर रखिएगा, ठीक, उसके बाद हम आपको बताएंगे। देखिए दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है, किस पाठ के लेखक रविन्द्रनाथ टैगोर हैं? तो बताइए इसका आंसर क्या होगा दोस्तों। तो मैं बताता हूँ, इसका आंसर ए हो जाएगा, शिक्षा के हेर फेर। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक। 3 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, मैं नीर भरी दुख की बदली के रचनाकार कौन है? तो बताइए दोस्तों, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर बी हो जाएगा, महादेवी वर्मा, ठीक। चलिए दोस्तों मैं आपको आंसर भी बता रहा हूँ, रिविजिंग भी करवा रहा हूँ। 4 नंबर का क्वेश्चन है, हरिवंश राय बच्चन की रचना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, सी नंबर हो जाएगा, आ रही रवि की सावरी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, 5 नंबर का। 5 नंबर का क्वेश्चन है, शिव पूजन सहाय के बचपन का नाम क्या था? तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका उत्तर डी हो जाएगा, भोलानाथ। 6 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, अनमिल आखर अर्थ ना जापू किसका कथन है? तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, बताइए, जल्दी बताइए। इसका आंसर आपको सी हो जाएगा, भगजोगनी का। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन 7 नंबर का, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म कब हुआ था? तो इसका उत्तर आपको हो जाएगा दोस्तों बी नंबर, अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। 8 नंबर का क्वेश्चन है, चीनी यात्री फरमान नालंदा कब आए थे? तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, 8 नंबर का बी हो जाएगा, चौथी सदी में, ठीक। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 9 नंबर का क्वेश्चन है, भगजोगनी किस कहानी की पात्रा है? तो इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों, आप लोग माइंड में भी रखिएगा, ठीक ना। इसका आंसर आपको सी हो जाएगा, कहानी का प्लॉट, ठीक। चलिए 10 नंबर का क्वेश्चन है कि नालंदा राजगृह से किधर है? तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, इसका आंसर आपको डी हो जाएगा, उत्तर, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं दोस्तों। 11 नंबर का है, लक्ष्मी नारायण सुधांशु का साहित्यिक जीवन किस रूप में आरंभ हुआ था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आपको ए हो जाएगा, एक कथाकार के रूप में। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए दोस्तों, ठीक। मैं आपको ऑब्जेक्टिव रिविजिंग भी करवा रहा हूँ, ठीक। 12 नंबर क्वेश्चन है, कला गीत का आरंभ किससे हुआ है? तो इसका आंसर आपको क्या हो जाएगा दोस्तों, बारह का बी हो जाएगा, ग्राम गीत से। ठीक, चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं तेरह नंबर के, फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म किस जिला में हुआ था? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा डी नंबर दोस्तों, अररिया। ठीक, चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन है, लाल पान की बेगम क्या है? लाल पान की बेगम क्या है दोस्तों, दिमाग में रखिए, बताइए क्या होगा इसका आंसर आप लोग कमेंट में हमको बताइएगा। ठीक, अगर आप, आप लोग जानते हैं तो। ठीक, चलिए पंद्रह नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा, बिरजू किस पाठ का पात्र है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, पंद्रह का बी हो जाएगा, लाल पान की बेगम। ठीक, चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन, सोलह नंबर क्वेश्चन है, भारत में पहली बार सिनेमा का दिखलाया गया था। ठीक, बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा छः जुलाई अठारह सौ छियानवे को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी के कवि कौन हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, बी हो जाएगा रेदास। ठीक, चलिए अठारह नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, सीताकांत महापात्र का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर आपको अठारह का सी हो जाएगा, उड़ीसा में। चलिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा। ठीक, उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है, निम्मो की मौत किस पुस्तक से संकलित है? तो इसका आंसर आपको दोस्तों क्या हो जाएगा, उन्नीस का सी हो जाएगा, रात पाली। चलिए बीस नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, गुरु गोविंद सिंह का मूल नाम क्या था? बताइए इसका मूल नाम क्या था दोस्तों। इसका आंसर बी हो जाएगा, गोविंद राय। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, इक्कीस नंबर का, इक्कीस नंबर का क्वेश्चन है, स्पंदन में चीर डॉट डॉट बसा रिक्त स्थान में कौन सा शब्द होगा? इसका आंसर सी हो जाएगा, निस्पंद। ठीक, चलिए बाईस नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि हरिऔध का पूरा नाम क्या है? तो इसका आंसर आपको बाईस का सी हो जाएगा, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, तेईस नंबर का, तेईस नंबर का क्वेश्चन है, बिहार का पहला फिल्म कौन है? तो इसका सही आंसर आपको हो जाएगा दोस्तों बी, पुनर्जन्म। ठीक, चौबीस नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, चौबीस पटना नाटक मंडलीय की स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर आपको बी हो जाएगा, अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, संज्ञा के बदले बोले जाने वाले शब्द को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर आपको सी हो जाएगा, सर्वनाम। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, छब्बीस नंबर का क्वेश्चन है, इनमें तत्सम शब्द कौन है?
तो इसका आंसर आपको हो जाएगा दोस्तों छब्बीस नंबर का बी हो जाएगा कर्पूर। ठीक, चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, अनजान में कौन उपसर्ग है? तो इसका आंसर आपको सी हो जाएगा अन। ठीक, उसके बाद चलिए दोस्तों अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अट्ठाईस नंबर का तपोवन किन किन वर्णों की संधि हुई है? तो इसका आंसर आपको अट्ठाईस का दोस्तों बी हो जाएगा विसर्ग जोड़ ओ। ठीक ना, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। उनतीस नंबर का क्वेश्चन है कि प्रत्येक का सही संधि विच्छेद क्या है? तो इसका आंसर आपको बी हो जाएगा प्रति जोड़ एक। चलिए तीस का है, देवेश में कौन सी स्वर संधि हुई है? तो इसका आंसर आपको सी हो जाएगा गुण। ठीक, उसके बाद इकतीस का क्वेश्चन है, आकाश का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो इसका आंसर आपको सी हो जाएगा व्योम। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल लेते हैं। बत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, पसीना से उत्पन्न होने वाला एक शब्द क्या है? इसका आंसर सी हो जाएगा स्वेदज। तैतीस नंबर क्वेश्चन है, शब्द के अंत में लगकर जो नए सार्थक शब्द बन बनाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा दोस्तों बी प्रत्यय। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, उपकार का विपरीतार्थक शब्द क्या है? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा दोस्तों ए अपकार। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, सरस्वती का पर्यायवाची शब्द कौन है? तो इसका आंसर ए हो जाएगा शारदा। चलिए नेक्स्ट सवाल लेते हैं दोस्तों। छत्तीस का क्वेश्चन है, टन बोल जाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा दोस्तों सी, ठीक, मर जाना। चलिए सैंतीस का क्वेश्चन है, मैं कलम से लिखता हूँ, यहाँ से कौन कारक का चिन्ह है? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा दोस्तों बी करण। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अड़तीस नंबर का क्वेश्चन है, सम्य सभ्य का मूल शब्द क्या है? तो इसका आंसर आपको ए हो जाएगा सभ्यता। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, धरती का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा धात्री। चलिए अड़चालीस नंबर क्वेश्चन है, प ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका आंसर बी हो जाएगा ओष्ठ। ठीक, इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में वर्णों की कुल संख्या है? इसका आंसर ए हो जाएगा बावन। चलिए बयालीस का क्वेश्चन है दोस्तों कि विसर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका आंसर आपको दोस्तों बी हो जाएगा कंठ। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, बहुत कम सवाल ही बचा है। तैतालीस का अस्त का विलोम शब्द है, तो इसका आंसर आपको ए हो जाएगा उदय। चौवालीस का है आंख का पर्यायवाची शब्द है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपको ए नंबर चक्षु।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, चीख कौन लिंग है? तो इसका सही आंसर आपको हो जाएगा दोस्तों ए स्त्रीलिंग। छियालीस नंबर का क्वेश्चन है, महेंद्र का संधि विच्छेद है। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आपको ये महाजोर इंद्र। ठीक, चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। सैतालीस का आदि का अति काल में कौन सा उपसर्ग है? इसका सही आंसर सी हो जाएगा अति। चलिए नेक्स्ट सवाल अड़तालीस का है, शिकार करना का अर्थ है। तो इसका आंसर आपको बी हो जाएगा, शिकार करना सभी शिकारियों को नहीं आता। चलिए उनचास नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। उनचास का आग में घी डालना का अर्थ है। इसका आंसर आपको दोस्तों बी हो जाएगा, किसी के क्रोध को भड़काना। उसके बाद लास्ट सवाल है जो दोस्तों पचास नंबर का, पढ़ाई में कौन सा प्रत्यय है? इसका आंसर सी हो जाएगा आई। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। और भी आपको ऑब्जेक्टिव सब्जेक्ट चाहिए किसी विषय का तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा कर कर लीजिए।